मुंगेर जिला के बर्यारपूर प्रखन के घोरगट गाफ के मध्य विद्याले घोरगट स्कूल में बच्चों को किर्मी जोग की दवाई का खुरा खिलाने पर 30 बच्चे बेहोश हो गए जिला प्रशासन को सूचना देने पर पुलिस प्रशासन एवं स्वास्त कर्मी वा एंबुलेंस पहुँच कर बच्चों को अस्पताल में इलाज के लिए भिश्थिया है वही गरामिनों एवं अभिवावक में इस घटना से देह्षत का मौहल देखा जा रहा है वही नातनगर प्रखंट छेतर के अजमेरी पूर बैरिया इस्थीत नफ सिर्जित प्रात्निक विद्याले में दवाई खाने से करीब एक दर्जन से ज्यादा बच्चों के सिर में चक्कर आया और वह बेहोश हो गे वही गंभीर हालत में बच्चों को रेफर अस्पताल नातनगर में इलाज के लिए भेज दिया गया है विद्याले के शिक्षक ने बताया कि बच्चों को एलबेंडा जोल दवाई खिलाया गया था जिससे अचानक तब्यद बिगड़ने लगा जब बच्चे बिमार होना शुरू हुए तो कहीं शिक्षक विद्याले छोड़ कर भाग गये थे और समय पर एंबुलेंस भी नहीं आया था घंटों बात एंबुलेंस आया जिसके बाद सभी बच्चों को नातनगर के रेफरर अस्पताल में इलाज के लिए भेज दिया गया है वहीं ग्रामिनों दुआरा एनम और शिक्षकों के साथ मारपीट भी खी गई सुचना मिलने पर नातनगर इंस्पेक्टर मुहमत सज्जाद हुसें टीसी एलार अंचला अधीकारी स्मिता जा बीडियो अंतिमा कुमारी नातनगर प्रखंड प्रमुग दुर्गा दयाल समेथ अनि जनप्रतिनी धी वपदा अधीकारी विद्याले पहुंच कर लोगों क समझाने बुझाने में जुटे हैं